हेलो इंजिनियर्स मुना नाम है शाजव, I am professional estimation and costing engineer और आप सब इंजिनियर्स के लिए corporate earner तो आज का जो हमारा वीडियो के topic है इसमें हम calculation करेंगे number of bricks का यानि कि हम यहाँ पर देखेंगे अगर हम 10 by 10 feet के रूम में number of bricks निकालेंगे तो हम उसको किस तरीके से calculate करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो हमारा रूम है 10 by 10 feet का रूम है और इसमें आपके door और window भी आ रहे हैं तो उसका deduction भी हमें करना है तो यह सारा calculation आज के इस वीडियो में आप देखने वाले हैं यहाँ पर हम जो calculation करेंगे यहाँ पर हमारे पास जो dimensions है वह हमें fit में दे रखिए तो यहाँ पर हम fit में भी calculation करेंगे यानि कि square fit में area निकाल के फिर हम number of bricks निकालेंगे और इसका calculation आप cubic meter में भी देखने वाले हो हम इसको change करेंगे symbolic meter में ले करके जाएंगे volume निकालेंगे और पिर पिर हम उसका calculation करेंगे यानि कि हम number of bricks निकालेंगे यानि कि हम कह सकते हैं यहाँ पर कि यह video वह engineers के लिये है जो की वीडियो के श्टार्ट करते है तो सबसे पहले आप यहां पर देख रहे हैं यहां पर हमें यह रूम दे रखा है और इसकी जो डाइमिशन्स हमें बता रखी है वो 10 by 10 feet यानि कि इसकी जो चारों वाल है उनकी जो लेंथ है वो आपकी 10 by 10 feet है यहां पर आप देख सकते हैं 10 feet इसकी लेंथ है और 10 feet इस वाली यानि यह जो हमारा रूम है वो 10 by 10 feet का है और बाकि दोनों वाल जो है वो भी आपकी 10 by 10 feet की है तो यहाँ पर हमें इससे number of bricks निकाल लिए और यहाँ पर हम देखते हैं कि जो हमारी height फ्लोर की वह हमारी 12 feet है इसके बाद हम देखते हैं इसमें एक door आ रहा है हमारा door की जो height है व सबसे पहले हम यहां पर निकालेंगे वाल की लेंथ और वाल की लेंथ निकालने के लिए हम क्या करेंगे हमारी चार वाल की लेंथ सेम है 10 by 10 feet का रूम है मैं आपको फिर से बता रहा हूं तो यहां पर आप 10 plus 10 plus 10 और plus 10 यहां पर आप करोगे तो आपको वाल की लेंथ मिल जाएगी, जो कि आपकी आईगी यहांपर 40 feet, 40 feet आपकी वाल की लेंथ यह 4 वाल की लेंथ है, इसके बाद हम हाईट की बात करेंगे यहांपर, तो हाईट जो आईगी हमारी, वह हमें दे रखी है डिरेक्ली 12 feet, चारो जो व से पहले हम यहापर निकालेंगे area of wall area of wall हम यहापर calculate करेंगे और area of wall हम जब निकाल रहें तो 4 deduction निकाल रहा है याने कि अभी हमने इस में से door या window का deduction नहीं किया है पहले हम wall का area निकालते है चारों ओल का तो यहां पर हम क्या करेंगे L x out यहनिकी length of wall and height of wall तो length जो है आपकी वो दे रखिए आपको 40 feet और multiply by height, height आपको दे रखिए 12 feet तो यहाँ पर आपको मिल जाता है area जो कि आपका आएगा square feet में क्योंकि यहाँ पर जो हम dimensions ले रहा है वो हमें feet में दे रखिए तो wall की length 40 feet multiply by 12 feet जो कि height है तो यहाँ पर आपको area मिल जाएगा 480 square feet 480 square feet यहाँ आपका wall का area यहाँ पर आ गया यहाँ आपको wall का area मिल जाता है 480 square feet इसके बाद हम निकालेंगे यहाँ पर door का area तो यहाँ पर door का area जब हम निकालते हैं तो यहाँ पर हम क्या करेंगे door की height multiply by door की जो चोड़ाई है आपको दे रखी 4 feet दोने को multiply करेंगे तो यहाँ पर हमें मिलेगा 32 square feet यह हमारे door का area है इसके बाद हम निकालेंगे यहाँ पर window का area ठीक है window का area निकालने के लिए हम window की दोने dimensions यानि की 4 by 4 की हमारी window है 4 by 4 हम यहाँ पर करेंगे तो यहाँ पर हम मिलेगा 16 square feet यह हमारा window का area है इसके बाद हम यहाँ पर calculation करेंगे area दुबारा से हम wall का निकालेंगे लेकिन इसमें से हम deduction करेंगे door का area और window का area माइनस करेंगे wall का area में से तो फिर से हम calculation करते हैं, अब यहाँ पर हम निकाल रहे हैं, area of wall after deduction, यहाँ कि deduction करने के बाद wall का area क्या आएगा, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो हमारा wall का area हमने पहले निकाला है, 480 square feet, इसमें से हम minus कर देंगे, जो हमारा door का area है, 32, हम यहाँ पर करेंगे 16, जो कि हमारा window का area है, तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा area of wall after deduction, deduction करने के बाद आपका wall का area कितना आ रहा है, वो हम यहाँ पर calculate कर लेते हैं, और यह हमारा आएगा 432 square feet, 432 square feet यह हमारा wall का area आ जाता है, deduction करने के बाद, अब यहाँ पर हम देखेंगे, हमें number of bricks निकाल लें, तो पहले calculation में मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर कि अगर आपको square feet से number of bricks निकाल लें, तब आपको क्या करना है, तो यहाँ पर हम एक value लेके चलते हैं, कि अगर हम एक square feet की बात करें, यान कि number of bricks, number of bricks in one square feet, अगर हम एक square feet में number of bricks की बात करें, तो यहाँ पर आपकी कितनी bricks आएंगे, तो यहाँ मैं आपको बता देता हूँ, तो बहुत सारे जो conductors हैं, वो 11 bricks लेते हैं, यानि कि एक square feet में आपकी 11 bricks लगती हैं, लेकिन हम जो यहाँ पर ले रहा है value, तो 11 अगर हम लेते हैं, तो हमारी cubic meter के compare में वो value जादा आती है, थोड़ी सी जादा आती है, लेकिन अगर उसको exact लेके चलें, तो यहाँ पर आप देखोगी, यह आपका आएगा 10.69, यानि कि एक square feet में आपकी 10.69 bricks लगती हैं, तो य यहाँ पर हमारा जो wall का area है, 432 square feet, इसको multiply करते हैं 10.69 से, तो यहाँ पर हमें number of bricks मिल जाएंगे, और यहाँ पर जो हमारी bricks आएंगे 4618, इतनी आपकी bricks लगेंगे, यहाँ पर 4618 आपकी bricks लग रहे हैं, 432 square feet के area में, जिसमें हम value लेकर के चल रहे हैं, 10.69, एक square feet में इतनी bricks लगेंगे, तो 432 में आपकी 4618, 4000, 618 bricks लग रहे हैं, आपकी 10 by 10 feet के रूप में, और यहाँ पर जो walls हैं यह सारी, वो आपकी 9 inch की walls हैं, यह आपको याद रखना है, यह सारे हमने जो calculation कर रहे हैं, वो हम 9 inch के लिए कर रहे हैं, और यह जो 10.69 हम लेकर के चल रहे हैं, वो भी यहाँ पर बात कर रहे हैं, तो यह आपने देखा के 9 inch की wall है, तो 10.69 आपकी bricks लग रहे हैं, और total आपकी bricks आएंगी 4618, इसके बाद अगर आपको calculation करना है, इसको square meter में निकालना है, तो फिर आप यहाँ पर क्या करोगे, तब आपका calculation थोड़ा से यहाँ change हो जाएगा, और तो फिर आपको क्या करना है, सबसे पहले आप area को change करोगी, square feet में आपको area दे रहा है, आप square meter में जाओगे, तो आप देखते हो, एक square meter में आपकी 10.76 square feet होते हैं, तो square meter बड़ी value है, square feet छोटी value है, हमारे पास जो wall का area है, वो square feet में है, और हमें इसको square meter में change करना है, तो य 432 आरा था, divide by 10.76 हम यहां पर करेंगे, तो हमें जो area मिलेगा, वो square meter में मिलेगा, तो यह जो आपका area आएगा, वो आपका आएगा 40.14 square meter, यह आपका wall का area यहां पर आपको मिल जाता है, square meter में 40.14 square meter, जिसमें already deduction हो चुका है, अब इसके बाद हम देखेंगे, अब देखें यहां पर कि हमने thickness नहीं ले, क्योंकि हमें पता था कि 9 inch की wall में 10.69 bricks आ रही है, लेकिन अब जब यहां पर हम number of bricks निकाल रहे हैं, तो फिर हम volume से निकाल रहे हैं, तो फिर आपको यहां पर thickness की ज़रूरत है, क्योंकि volume बिने thickness के आप नहीं निकाल सकते हो, तो thickness of wall यहां पर तो volume हमारा जो आएगा, तो यहां पर हम area multiply by thickness करेंगे, 40.14 हमारा wall का area है, multiply by thickness 0.23 और यहां पर हमें मिल जाएगा volume of wall, volume of wall जो हमारा आएगा, वो आएगा 9.23 cubic meter, यह हमारा volume आगया wall का 9.23 cubic meter, इसके बाद हम देखेंगे, जो हमारा एक brick होता है, उसका क्या size होता है, उसके सा आप से हम calculation करेंगे, तो अभी हम यहां पर देख रहे है, 9.23 cubic meter हमारा wall का volume हा रहा है, तो यहां पर हम देख रहे है, हमारी जो एक brick का size है, वो हमें दे रखा है, 190 यानिकी standard brick है, 190 इसकी length है, 90 mm इसकी height है, 90 mm इसकी चोड़ाई है, तो यह एक brick की dimensions है, लेकिन यहां पर आप द length में add कर देंगे, तो यहां पर हमारी जो brick का size हो जाएगा, वो हमारा हो जाएगा, यहां पर हम निकालेंगे volume of one brick, volume of one brick, एक brick का क्या volume होगा, तो यहां पर 190 into 90 into 90, यह आपका brick का size है, 10 mm का motor इसमें add होगा, तो यह size हो जाएगा, 200 into 100 into 100, ठीके, 10 mm हमने इसमें तीनों side add किया और यह जो volume है, उसको आप dimensions जो हमने यहां पर लिखा हुए है, वो mm है, आप उसको meter में change करोगे, तो यह हो जाएगा 0.2 into 0.1 into 0.1, और इसका volume आएगा 0.002 cubic meter, यानि कि यह आपका जो है, वो आपका एक brick का volume है, motor के साथ, इसके बाद हम निकालेंगे number of bricks, number of bricks for one cubic meter, तो यह यहां पर हम क्या करेंगे, हमारा एक cubic meter की wall है, अगर हमारी, तो उसके लिए हम number of bricks निकाल रहे हैं, तो one cubic meter को हम divide कर देंगे, एक brick के volume से, यानि कि 0.002 से, तो यहां पर हमें मिलेगा 500 bricks, यानि कि 500 brick आपकी लगेंगे एक cubic meter की wall में, तो हम यहां पर देख रहे हैं कि एक cubic meter मे यहां क्या करेंगे, numbers निकालने के लिए 9.23 को multiply कर देंगे 500 से, क्योंकि एक cubic meter में 500 brick लग रहे हैं, और 10 by 10 feet का, जो हमने volume निकाला है, चारों wall का, वो 9.23 आ रहा है, तो एक cubic meter में 500 multiply by 9.23, और यहां पर आपको number of bricks मिल जाएंगे, और यहां पर आपके number of bricks जो आएंगे, वो आपके आएंगे 4615, यह आपके number of bricks यहां पर आ जाते हैं, और जिसमें आप देखोगे, कि आपका सिर्फ 2 से 3 brick का फर्क आता है, सिर्फ 2 से 3 brick का difference है, अगर आप उसको square feet में निकालते हो, या पर cubic meter में निकालते हो, तो आपको इस तरीके से, दोनों तरीके से, आप calculation कर सकते हैं, ताप हमारे number of bricks कैसे निकलेंगे, तो I hope यहां पर बहुत अच्छे से आपको चीज़े समझ में आ गई होंगी, अगर ये वीडियो आपको पसंद आईए, तो please इस वीडियो को like किए जए, और अगर ये सारी चीज़ों को आप detail में सीखना चाहते हैं, आप पूरा project का estimation को सीखना चाहते हैं तो हमारे बहुत सारी courses हैं जो की buildings को लेकर हैं highway के लिए courses हैं bridge के लिए courses और बहुत सारे हमारे 10 champ method हैंtone जैसे कि झाल झाल